हेलो फ्रेंज, वेलकम टू माय चैनल, फ्रेंज, आज के इस वीडियो में हम आपके साथ ट्राउजर पैंट की स्टीचिंग का वीडियो शेयर करेंगे, जिसके लिए हम मशीन पर आ चुके हैं, और ये देखिए जो पाचे हैं, वो पहले से बने हुए हैं, तो हमें पाचे ब हमें, इस प्रकार से देखिए हमें दोनों पार्ट्स को मिला कर रखना हैं, आसन की साइड में हमें सिलाई लगाना हैं, दोनों साइट के आसन को हमें मिलाते हुए इस तरीके से हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए यहाँ पे दोनों आसन में सिलाई लगा लेना है इस तरीके से देखी फ्रेंड इस तरीके से हमें अच्छे से पकड़ते जाना है मिला कर सिलाई लगा लेना है मैंने दोनों साइट के आसन में तो देखी फ्रेंड मैंने दोनों साइट के आसन में जो है हाफ इंच का दवाब देते हुए सिलाई लगा ली है अब हम इसे इस प्रकार से सेंटर से पकड़ेंगे और खोल देंगे इस तरीके से देखी अब हमने यहाँ पर जितना बैल्ट का निशान लगाया है उतना ही हमें इसमें बैल्ट को फोल्ड करना है पूरे राउंड में तो हम बैल्ट को फोल्ड इस प्रकार से करेंगे देखिए पहले हमें एक बार फोल्ड करना है थोड़ा सा कपड़ा देखिए इस तरीके से रखते हुए एक बार हम थोड़ा सा कपड़ fold करेंगे दो point का और उसके बाद हम 1,5 इंच तक belt को fold कर देंगे इस तरीके से हमें कपड़े को पकड़ते जाना है belt को fold कर लेना है तो देखिए friend यहाँ पे मैंने पूरे round में belt को अच्छे से fold कर दिया है और 2 इंच यहाँ पे मैंने गैफ छोड़ा है जिससे हमें इलास्टिक पास करानी है तो यहाँ पे मैंने यह इलास्टिक लिया हुआ है सवाइन चोड़ा और उसमें एक पिन अटेच कर ली है और इस पिन की मदद से हम यहाँ पे इलास्टिक को पास करा देंगे और दूसरे साइड से इलास्टिक को बाह लगा कर लेंगे सिलाई लगाकर दो से तीन बार जिससे कभी Terrace बापिस ना खुले बीच से तो देख़एछ वाइन्स मैंने सिलाई लगा ली एब हम इसे अंदर की तरफ छोड़देंगे इस तरीके से अंदर की तरफ elastic को करते हुए हमें यहाँ पर जो 2 इंच हमने gap छोड़ाता elastic pass कराने के लिए अब उस gap में हमें सिलाई लगा देना है सिलाई लगाते टाइम हमें इस चीज का ध्यान दखना है कि हमारी जो सिलाई है वो elastic के ऊपर नहीं आनी चाहिए वो हमें कपड़े पर लगानी है और कपड़े पर सिलाई लगाते हुए हमें उस area को बंद कर देना है अच्छे से देखी यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है देखे फ्रेंड अब हम अपने पैंट की gather को अच्छे से इस तरीके से एक जैसा कर लेंगे पैंट की elastic को खीचते हुए देखी इस तरह हमें gather को एक्जेस्ट करना है उसके बाद हम अपने trouser पैंट की fitting करेंगे gather से हमारी एक्जेस्ट हो चुकी है तो देखिए fitting हम जो है निशान से दो पॉइंट बाहर की तरफ से करेंगे क्योंकि यह cotton का कपड़ा है जब यह धुलेगा तो हमारा कपड़ा जो है थोड़ा सा सिकुड जाएगा दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को like share करें और हमें comment करके भी बताएं कि आपको यह वीडियो कैसी लगी देखी फ्रेंड इस तरीके से हमें अच्छे से पकड़ते जाना है दोनों हिस्सों को और अच्छे से सिलाई लगाना है और center में हमें इस तरकार से पका करते हुए सिलाई लगा देना है जिससे कि हमारी जो center की सिलाई है वो बैडने उठने में खुलेना और यहाँ पर हमें बहुत ही अच्छे से फिनीसिंग से यहाँ पर सिलाई लगा के अपने ट्राउजर पैंड की फिटिंग कर लेना है तो फ्रेंड देखी यहाँ पर हमने पैंड की फिटिंग कर ली है और ये हमारे पैंट का फाइनल लुक है इसे हम आपको सीधा करके दिखा देते हैं और हमने यहाँ पर इलास्टिक में एक सिलाई भी लगा ली है जिससे क्या होता है इलास्टिक पहनने के बाद पलटती नहीं है तो फ्रेंट हमने सिलाई लगा ली है अब हम आपको इसे सीधा करके फाइनल लुक दिखा देते हैं देखी दोस्तों यह हमारे ट्राउज पैंट का फाइनल लुक है जो की हमने शलवार से कटिंग करके बनाया है आप भी इसे घर पर बना सकते हैं बहुत ही असानी से इस वीडियो को देखकर फ्रेंड अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि यह वीडियो आपको कैसी लगी और अगर आपके लिए यह वीडियो हेलपफुल रही तो इस वीडियो को लाइक किये विना ना जाएं और इस वीडियो को पूरा देखें एंड तक समझने के लिए कि ट्राउजर पैंड की कटिंग और स्टीचिंग कैसे होती